जय हिंद, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि आप सभी लोगों के लिए डेली जो CURRENT AFFAIRS की क्लास होती है, तो आज फिर एक बार फिर से आप सबके CURRENT AFFAIRS की क्लास होगी। आप सभी लोग एक बार इसे ग्रुप, अ, जो है अपने दोस्तों तक और जो भी जिस ग्रुप में आप लोग होंगे उसे ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन ही आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है कि असम में बहुविवाह प्रति-, प्रतिबंध कानून के मसौदे पर, अ, मसौदे के लिए समिति का गठन। एक समिति बन रही है असम में जो बहुविवाह को प-, क्या करेगी, प्रतिबंध कर देगी, अर्थात प्रतिबंध कानून बनाएगी। इसमें क्या है कि असम में क्या था, एक से अधिक विवाह, असम में एक से अधिक विवाह के लिए क्या था, असम सरकार ने राज्य में बहुविवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए एक मसौदा विधेयक तैयार किया है, तैयार किया है। तैयार करने के लिए पाँच सदस्यीय समिति का गठन किया है। राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया ने समिति के गठन के बारे में एक अधिसूचना जारी की है। असम के महाधिवक्ता देवजीत सैकिया, डीजीपी जेपी सिंह, राज्य के वरिष्ठ अधिवक्ता महाधिवक्ता नलिन कोहली, कानूनी सलाहकार और सचिव रोमेन बरुआ और गृह मन-, अ, विभाग के सभी गृह विभाग के सचिव जो हैं वो हैं, अ, विश्वजीत पेगू। इसमें, इस समिति में क्या होंगे, शामिल होंगे। तो एक समिति बनी है और किसके लिए, का, जो बहुविवाह कानून है उसके लिए। यहीं देखिए, बाल विवाह कराने के आरोप में पंद्रह लोग, पंद्रह फर्जी जो है काजी गिरफ्तार हुए। असम में ही बाल विवाह के खिलाफ राज्य सरकार लगातार सख्त कार्रवाई। इसी क्रम में पुलिस ने पंद्रह लोगों को पकड़ा है और फर, वो जो कि फर्जी दस्तावेज तैयार करके बाल विवाह कराते थे। इसकी जानकारी एक काजी ने शिकायत की थी। एक काजी ने शिकायत की थी कि, कि सोलह लोग नकली काजी बनकर के विवाह करा रहे हैं। तो ये देखिए, बहुविवाह को लेकर के एक पहला ही प्रश्न था कि असम में बहुविवाह प्रतिबंधित। अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि मापक यंत्रों के मानवीयकरण के अधिकार के अधिकार पाने वाला भारत बना तेरहवां देश। भारत इसका कौन सा तेरहवां देश बन गया है। भारत विश्व का तेरहवां ऐसा देश बन गया है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकार एक अंतर स्व-, स्वीकार एक अंतर सरकारी संगठन O I M L international organisation of legal metrology की मेट्रोलॉजी, ठीक है ना, के अधिकृत सर्टिफिकेट के अधिकृत सर्टिफिकेट जारी कर सकेगा। इसके जरिए घरेलू निर्माता अपने बाटों और अन्य सभी प्रकार के मापक यंत्रों का भारत में ही परीक्षण करा सकेंगे और फिर उसे अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेचा जा सकेगा। यह घरेलू निर्यातकों के लिए बहुत लाभकारी कदम है। मतलब जो बाट होते हैं उनका परीक्षण हो सकेगा और उन्हें फिर क्या किया जाएगा, बेचा जा सकता है, बा-, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बेचा जाएगा। इससे पहले, भारत से पहले बारह जो है पूरी दुनिया में बारह देश थे, ठीक ना, ऐसा करने वाले। भारत भी इसका क्या बन गया है, सदस्य बन गया है।
अगले प्रश्न पर चलेंगे और अगला प्रश्न है अमेरिका। देखिए, अमेरिका में जयपुर साहित्य महोत्सव, अमेरिका में जयपुर साहित्य महोत्सव का आज से आगाज होगा। ठीक है, आज से अमेरिका के हुरून में, या सॉरी हुरून नहीं, ह्यूस्टन में शुक्रवार से जयपुर साहित्य महोत्सव का आगाज होगा। दो दिवसीय सम्मेलन में फिल्म निर्माता मीरा नायर, प्रसिद्ध लेखिका चित्रा बनर्जी, दिवाकरुणी तथा विश्लेषक व शोधकर्ता भी शामिल होंगे। महोत्सव की शुरुआत यूक्रेन युद्ध पर एक सत्र के साथ होगी। इसमें युद्ध की प्रकृति से साहित्य कैसे प्रभावित होता है, इस पर बात होगी। ठीक है ना, तो इस पे बात किया जाएगा। इसके बाद मीरा नायर, मीरा नायर सिनेमाई भाषा तस्वीर को शब्दावली पर अपनी बात रखेंगी। यल विश्वविद्यालय में भौतिक व खगोल विज्ञान की प्रोफेसर प्रियवंदा नटराजन पिछली शताब्दी में ब्रह्मांड संबंधी खोज की सबसे महत्वपूर्ण घटना के बारे में बताएँगी। तो ये जयपुर, जयपुर जो है, जयपुर साहित्य महोत्सव का आगाज कहाँ होगा? अमेरिका में होगा। ये आज का ये प्रश्न था। अगला जो पॉइंट है, अगला समझिए, अगला पॉइंट ये है वैश्विक लॉजिस्टिक सूचकांक में, वैश्विक लॉजिस्टिक सूचकांक में शीर्ष 25 में शामिल होना लक्ष्य है। भारत जो है 25, शीर्ष 25 में शामिल हो, ये भारत के अप, अपना एक लक्ष्य रख रहा है। तो इसे भी आप जानिए कि उद्योग संवर्धन आंतरिक व्यापार विभाग से जो प्रश्न है वो विश्व बैंक की तरफ से है कि लॉजिस्टिक प्रदर्शन में जो सूचकांक 2023 में भारत का स्थान अड़तीसवां है, जबकि 2018 में भारत इस सूचकांक में चौवालीसवें स्थान पे था। तो पिछले साल 17 सितंबर को राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति की घोषणा की गई थी। अभी भारत क्या चाह रहा है कि भारत 25वें में शामिल होना चाह रहा है, फिलहाल अभी अड़तीसवां है। ये लक्ष्य रखा गया है कि शीर्ष 25 में शामिल हो जाए कौन? भारत। ठीक, अगले प्रश्न पर चलेंगे। अगला प्रश्न है, यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने ब्याज 25 आधार अंक बढ़ाया। यूरोपियन जो सेंट्रल बैंक है ईसीबी ने महँगाई पर अंकुश पाने के लिए गुरुवार को एक बार फिर प्रमुख ब्याज दर में 25 आधार अंक की बढ़ोतरी की है। ठीक है, 25 अंक की क्या कर दी है, 25 आधार की बढ़ोतरी की है। यह लगातार दसवां, दसवां मौका है जब ईसीबी ने ब्याज बढ़ाया है। ईसीबी की ब्याज दर 4% हो गई है। ईसीबी यूरो मुद्रा का प्रयोग करने वाले 20 देशों का केंद्रीय बैंक है। यह देश पिछले एक वर्ष में बढ़ती महँगाई से जूझ रहा है। देखिए, इंपॉर्टेंट बात है कि 20 देशों का क्या है ये केंद्रीय बैंक है, और वो भी कौन से, जो यूरो मुद्रा मतलब प्रयोग करते हैं, उन्हीं, उन्हीं जो है कंट्री का ये देश है। अगला है कि स्वच्छता, जो स्वच्छता अभियान है, स्वच्छता 2.0 अभियान में दो लाख शिकायतों का निपटारा हुआ। वित्त मंत्रालय के अधीन वित्तीय सेवाओं के विभाग ने विशेष अभियान स्वच्छता 2.0 के तहत 10 महीनों में दो लाख से अधिक ज़्यादा शिकायतकर्ताओं का निपटारा कर दिया गया, निपटारा किया है। 2 अक्टूबर 2022 को, 2 अक्टूबर 2022 को यह विशेष अभियान शुरू किया गया था, ठीक है ना। तो ये भी एक प्रश्न था स्वच्छता 2.0 अभियान से। अगले प्रश्न पर हम चलेंगे। अगला प्रश्न है 2026 तक, देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है कि नवीन ऊर्जा, नवीन ऊर्जा उपकरणों का, नवीन ऊर्जा उपकरणों का निर्यातक बनेगा भारत। 2026 तक, 2026 तक विभिन्न देशों को, 2026 तक विभिन्न देशों को एक लाख मेगावाट नवीनीकरण ऊर्जा दक्षता से जुड़े उत्पाद भेजे, भेजे जाएँगे, ठीक है ना, जुड़े उत्पाद भेजे जाएँगे। वर्ष 2026 तक भारत के विभिन्न देशों, भारत से विभिन्न देशों को एक लाख मेगावाट नवीनीकरण ऊर्जा दक्षता से जुड़े उत्पादों की आपूर्ति की जाएगी। अच्छा, ये क्या है नवीनीकरण ऊर्जा? सरकार की नीति भारत को सौर, पवन, बायोमास जैसे गैर, गैर पारंपरिक ईंधन के क्षेत्र में अग्रणी देश बनाने की है, ठीक है ना। ये इससे प्रश्न था। और अगला प्रश्न देखिए यहाँ ही है, 50 अरब डॉलर का निवेश करेगा अडानी समूह। ग्रीन हाइड्रोजन सेक्टर में 50 अरब डॉलर का निवेश करने की घोषणा किसने किया है? अडानी सरकार ने किया। अब सरकार की तरफ से ग्रीन हाइड्रोजन मिशन की घोषणा के बाद यह भारतीय कंपनी की तरफ से घोषित सबसे बड़ी निवेश योजना है। तो आप ये भी जानिए कि अडानी जो ग्रुप है वो 2000, अ, कितना 50 अरब डॉलर निवेश करेगा, किसके लिए? हाइड्रोजन सेक्टर में। और ग्रीन हाइड्रोजन का जो उत्पादन है वो लगभग ये 2030 तक 50 लाख टन ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन का लक्ष्य भी रखा गया। देखिए यहाँ बिल्कुल क्लियर हो रहा है कि 2030 तक 50 लाख टन का क्या रखा गया है, लक्ष्य रखा गया है। तो अगले क्वेश्चन पर चलिए और अगला क्वेश्चन देखिए, निपाह संक्रमण के तहत, ये केरल की, केरल से प्रश्न है, केरल के लिए है कि निपाह संक्रमण के कारण कोझिकोड, ये जगह है कोझिकोड में शनिवार तक शिक्षण संस्थान बंद रहेंगे। निपाह वायरस है केरल के कोझिकोड में जिले में निपाह वायरस के संक्रमण के चलते जिला प्रशासन ने शिक्षण संस्थान, कोचिंग संस्थान को 16 सितंबर तक बंद करा दिया है, अवकाश करा दिया, लेकिन विश्वविद्यालय के परीक्षा कार्यक्रम में कोई फेरबदल नहीं किया गया है। निपाह संक्रम, निका, निपाह संक्रमितों के इलाज के लिए उपलब्ध एकमात्र प्रायोगिक इलाज है। इलाज क्या है? मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, ठीक है ना, की जो है Indian council of medical research ने राज्य में पहुँचा दिया गया है। और निपाह वायरस जो है इसी की वजह से ये केरल की जो स्वास्थ्य मंत्री हैं, देखिए यही केरल की स्वास्थ्य मंत्री बीड़ा जॉर्ज, केरल की स्वास्थ्य मंत्री मंत्री बोली कि मिलकर स्थिति को निपट सकते हैं सब मिला करके। ये भी एक वायरस ही है, वायरस जनित रोग है निपाह, और उसी के लिए जो है इसी के कारण से स्कूल कॉलेज को क्या कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। तो फिलहाल आपको यही जानना है कि निपाह वायरस इस समय कहाँ फैला हुआ है, तो वो फैला हुआ है केरल में। अगला प्रश्न है, ऐतिहासिक दिन, सर्वोच्च न्यायालय के मुकदमों की अब मिल सकेगी ऑनलाइन जानकारी। ऐतिहासिक दिन, सर्वोच्च न्यायालय के मुकदमों की अब मिल सकेगी ऑनलाइन जानकारी। जो भी जानकारी होगी सर्वोच्च न्यायालय की वो ऑनलाइन मिलेगी, ठीक ना। Real time data national judicial data grid पर उपलब्ध होगा। सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर ही जो है एक आइकॉन उपलब्ध होगा, जिसे क्लिक करते ही सुप्रीम कोर्ट में लंबित केसों का वर्षवार और श्रेणीवार ब्यौरा देख दिखेगा, जिसमें जो है ये ये चीज़ें दिखेंगी। और अभी तक और अभी तक सिर्फ देश भर के उच्च न्यायालयों को जिला अदालतों से लंबित केसों का ही ब्यौरा यहाँ उपलब्ध होता था, लेकिन अभी पूरी तरीके से ये क्या होगा, यहीं पर होगा। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र और सुप्रीम कोर्ट कोर्ट की टीम ने मिलकर यह विकसित किया है कि जो भी मुकदमा होगा, जो भी सारी चीज़ें होंगी, वो ऑनलाइन दिख जाएगा, ठीक है ना। सर्वोच्च न्यायालय के मुकदमों की अब मिल सकेगी ऑनलाइन जानकारी। तो ये भी बढ़िया ही प्रश्न था। अगला ही अगले प्रश्न पर चलेंगे। मोबाइल पर आप देख सकेंगे क्या, देख सकें विश्वास न्यूज़ का व्हाट्सअप चैनल लॉन्च। मोबाइल पर देख सकेंगे लेटेस्ट फैक्ट चेक रिपोर्ट और वीडियो। विश्वास न्यूज़, ठीक है ना, नई दिल्ली से है कि नई दिल्ली, देखिए विश्वास न्यूज़ ने अपना व्हाट्सअप चैनल लॉन्च किया है। इसके माध्यम से विश्वास न्यूज़ के पाठक सीधे अपने मोबाइल पर लेटेस्ट फैक्ट चेक रिपोर्ट और वीडियो प्राप्त कर सकेंगे, ठीक है ना। तो ये इससे ही भी प्रश्न था। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे हम लोग, ठीक है ना। अगला जो क्वेश्चन है वो है देश में आज से स्वच्छता, देश में आज से स्वच्छता ही सेवा अभियान। पेयजल और स्वच्छता विभाग, आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय शुक्रवार से पूरे देश में स्वच्छता अभियान शुरू कर रहा है, ठीक है ना। शुक्रवार से क्या कर रहा है, पूरे देश में स्वच्छता अभियान शुरू कर रहा है। यह अभियान गांधी जयंती यानी 2 अक्टूबर तक चलेगा। और अभियान की जो थीम है वो इम्पॉर्टेंट है। इस अभियान की जो थीम है वो है कचरा मुक्त भारत, एकदम बिल्कुल इम्पॉर्टेंट है। कचरा मुक्त, कचरा मुक्त भारत, ये आप याद रखिएगा। कचरा मुक्त भारत, इस तरीके के प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। और किसका ये थीम है आप ये भी जानिएगा।
ये है स्वच्छता ही सेवा अभियान है इसका थीम। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलेंगे और बहुत ही बढ़िया और लाजवाब प्रश्न है। कह रहा है कि विधानसभाओं के पेपरलेस होने से प्रतिवर्ष बच रहे हैं 340 करोड़ रुपए, क्योंकि अब विधानसभाओं में पेपरलेस सुविधा हो गई है तो उससे कितने रुपए बच रहे हैं? 340 करोड़ रुपए बच रहे हैं और ऐसी जानकारी हमें मिली है। ठीक है ना, गुजरात विधानसभा में राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन परियोजना को बुधवार से लागू कर दिया गया और विधानसभाओं के पेपर लेस होने से प्रतिवर्ष 340 करोड़ रुपए की राशि जो है बचाई जा सकती है, बचाई जा रही। पिछले 18 राज्यों में पंजाब, उड़ीसा, बिहार दोनों सदन, मतलब बिहार के दोनों सदन, मेघालय, मिजोरम, मणिपुर, गुजरात, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, पुदुचेरी, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, सिक्किम, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के दोनों सदन और झारखंड, ठीक है ना, झारखंड के के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किया गया और कुछ राज्यों में इसका कार्यान्वयन कार्यान्वयन भी हो चुका है। सब मिला करके आप समझिए कि इतने रुपए की बचत हो रही किसकी वजह से, जब से पेपरलेस विधानसभा हो गई तब से 340 करोड़ रुपए सरकार का बच रहा है। पेपरलेस होने वाला पहला राज्य था कौन है? हिमाचल प्रदेश। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हिमाचल प्रदेश क्या है, जो है वो पेपरलेस होने वाला भारत के पेपरलेस होने से, विधानसभाओं के पेपरलेस होने से सरकार के 300 कितने 340 करोड़ रुपए क्या हो रहे हैं इस समय बच रहे हैं। ठीक, अगले प्रश्न पर चलेंगे। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश अर्थशास्त्री ने मोदी को बताया चिनफिंग से चिनफिंग से ज़्यादा दूरदर्शी राजनेता। ब्रिटिश अर्थशास्त्री ने बताया है मोदी जी को कि चिनफिंग से ज़्यादा दूरदर्शी राजनेता है कौन? प्रधानमंत्री मोदी जी। देखिए, ब्रिक की अवधारणा देने अवधारणा देने वाले ब्रिटेन के अर्थशास्त्री जिम ओ नील जिम ओ नील ने कहा है कि जी ट्वेंटी घोषणा पत्र वैश्विक मुद्दों के समाधान के लिए ठोस प्रयासों की दिशा में पहला कदम हो सकता है। और यहाँ भी दिया गया कि जिम ओ नील ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की सफलता मोदी को स्पष्ट विजेता बनाती है। ठीक है ना, मोदी जी को क्या बनाती है? स्पष्ट विजेता बनाती है। यहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अब चीनी राज राष्ट्रपति शी जिनपिंग की तुलना में ज़्यादा दूरदर्शी राजनेता दिखाते हैं। वो नील ने ही ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन को मिलाकर ब्रिक्स की अवधारणा पेश की, जिसमें दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने होने पर इसका नाम ब्रिक्स हो गया है। ठीक है ना, उन्होंने ही, ओनील ने ही बताया था, अवधारणा दिया था, जिसमें ब्राज़ील, रूस और भारत और चीन था, लेकिन साउथ मतलब साउथ अफ्रीका मतलब दक्षिण अफ्रीका जुड़ने से ब्रिक्स हो गया है। तो फिलहाल ये जो अर्थशास्त्री हैं जिम ओनील, इन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को क्या बताया है कि ये दूरदर्शी राजनेता हैं। ठीक है ना, किसकी तुलना में?
चीन के जो है राष्ट्रपति शी जिनपिंग की। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, आप सभी इस, इस प्रश्न को ध्यान दीजिए और ये इंपॉर्टेंट भी है कि जन्म प्रमाण पत्र एक अक्टूबर से एकल दस्तावेज के रूप में मान्य होगा। एक अकेला ऐसा दस्तावेज होगा जो हर जगह मान्य होगा, जन्म प्रमाण पत्र। आधार बनवाना हो या पासपोर्ट, बस जन्म प्रमाण पत्र होना चाहिए। आप कुछ भी, आपको आधार कार्ड बनवाना हो या पास या आपको पासपोर्ट बनवाना हो, उसके लिए क्या है, आधार कार्ड। आपको आधार कार्ड बनवाना है, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, शिक्षण संस्थान में प्रवेश दिलाना, मतदाता सूची में नाम दर्ज कराना, विवाह पंजीकरण कराना, सरकारी नौकरी चाहिए तो सिर्फ अब क्या चाहिए आपको, चाहिए जन्म प्रमाण पत्र, बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है ना। ये बर्थ सर्टिफिकेट के लिए देखिए एक अधिनियम भी पास हुआ है, जन्म और मृत्यु पंजीकरण संशोधन अधिनियम 2023 देश, देश भर में 1 अक्टूबर से लागू हो जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इस संबंध में बुधवार को एक अधिसूचना भी जारी की है। बात करें संसद के दोनों सदनों ने पिछले महीने संपन्न मानसून सत्र में जन्म और मृत्यु प्रमाण मतलब मृत्यु पंजीकरण संशोधन विधेयक 2023 पास किया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 11 अगस्त को इस पर अपनी मोहर लगा दी है। और जैसे ही राष्ट्रपति की मोहर लगती है, कोई भी विधेयक फिर क्या बन जाता है, कानून बन जाता है। और एक तरीके से यह क्या बन गया है, कानून बन गया, एक नियम बन गया है। तो ये था प्रश्न किससे लेकर के, बर्थ सर्टिफिकेट को लेकर के। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। अगला क्वेश्चन है कि हांगझू में होगा ई स्पोर्ट से, से ब्रेक डांस जैसे खेलों का पदार्पण। ब्रेक डांस जो है आप सबको पता होगा, ब्रेक डांस जैसे खेलों का पदार्पण होगा और कहाँ पर, हांगझू में होगा। ये एशियन गेम्स जो कि नई दिल्ली से ये खबर है कि एशियन गेम्स दुनिया भर में, देखिए दुनिया भर में युवाओं के बीच बेहद लोकप्रिय ई स्पोर्ट्स और ब्रेक डांस हांगझू में पदार्पण करेंगे। तो दुनिया भर की नज़रें इन स्पर्धाओं पर रहेगी। पिछले साल होने वाले एशियाई खेल स्थगित होने के बाद 23 सितंबर से शुरू होंगे, ठीक है ना, 23 सितंबर से शुरू हो रहा है, जिसमें शतरंज, जिसमें क्या है, जिसमें शतरंज, जिसमें शतरंज क्रिकेट क्रमशः 2010 और 2014 के बाद वापसी करेंगे। ये खेल पहली बार होंगे, ये खेल पहली बार होंगे शामिल, मतलब शतरंज और क्रिकेट। ई स्पोर्ट्स को 2018, ई स्पोर्ट को 2018 खेलों में, ई स्पोर्ट को 2018 खेलों में क्या किया गया था, नुमाइश खेल के तौर पर शामिल किया गया था। किस खेल के तौर पर, नुमाइश खेल के तौर पर इन्हें शामिल किया गया था। हांगझोउ में पदक स्पर्धा के रूप में शामिल होने का फैसला लिया गया है। यह पेशेवर खेल, ये पेशेवर जो खेल है की तरह, लेकिन अन्य आमने सामने मुकाबले के बजाय दर्शक वीडियो गेमर को एक दूसरे से भिड़ते दिखते हैं।
एक दूसरे से भिड़ते दिखते हैं। इसमें सात video games, Dota two, FIFA online four, League of Legend, Arena of Valor, Dream of Three Kingdoms और पबजी मोबाइल और पबजी मोबाइल और स्ट्रीट फाइटर फाइव खेल खेले जाएँगे, ठीक ना। इसमें क्या होंगे, स्ट्रीट फाइबर फाइव सॉरी खेले जाएँगे। भारत ने पंद्रह सदस्यीय पुरुष टीम भेजने का निर्णय लिया है। तो ये ये कैसा गेम है? ये होगा ई स्पोर्ट गेम, ठीक है ना। ई स्पोर्ट गेम ब्रेकडाउन जैसे खेलों का भी क्या होगा, पदार्पण। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। अगला प्रश्न है चीता प्रोजेक्ट की सफलता। चीता प्रोजेक्ट की सफलता का चेहरा बना कूनो में पल रहा मादा शावक। भारतीय धरती पर जन्मा शावक देश में मिलने वाले चीतों जैसी ही ले रहा है स्वरूप, ठीक है ना। चीतों जैसे ही क्या ले रहा है, स्वरूप ले रहा है। और ये जो मादा मादा जो है शावक है, इसके बारे में आप सबको पहले से ही पता था कि 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से लाए गए आठ चीतों को मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में छोड़ने के साथ इसकी शुरुआत की गई। दक्षिण अफ्रीका से 12 चीतों के आने के बाद इनका कुनबा बढ़ता गया और वहाँ एक एक करके छः वयस्क चीतों और भारतीय धरती पर पैदा हुए चार शावकों में से तीन शावकों की मौत हो गई थी। इस पर पूरे प्रोजेक्ट पर सवाल खड़े हो गए थे। इस पर क्या हो गए थे, पूरे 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 के पूरे प्रोजेक्ट पर क्या हो गए थे, सवाल खड़े हो गए थे। इसके बाद जो नन्हा नन्हा जो है मादा शावक है, जो कि पूरे प्रोजेक्ट को, पूरे प्रोजेक्ट का राशन किए हुए है, वह सिर्फ भारतीय जलवायु में तेज़ी से बढ़ रहा है, बल्कि भारत में मिलने वाले चीतों की जैसा ही स्वरूप भी ले रहा। 24 मार्च के आसपास जन्मे इस शावक की उम्र करीब छः माह होने वाली है। इसका वजन भी करीब ढाई किलो का है, ढाई किलो हो गया। इस उम्र के साथ स्वस्थ शावक को बेहतर वजन माना जाता है। दक्षिण अफ्रीका से 12 चीते अट्ठारह फरवरी अट्ठारह फरवरी 2023 को लाए गए थे। कूनो में देखिए छः वयस्क और तीन शावकों की मौत के बाद मौजूदा समय में वहाँ चौदह वयस्क वयस्क चीते और एक मादा शावक है, ठीक है ना। तो ये मध्य प्रदेश के कूनो की बात है, मध्य प्रदेश के कूनो की बात है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे और अगला क्वेश्चन है कि हरमनप्रीत टाइम्स हंड्रेड नेक्स्ट में जगह बनाने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर है। हरमनप्रीत कौर टाइम्स हंड्रेड नेक्स्ट में जगह बनाने वाली पहली भारतीय हैं। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर सहित तीन भारतीयों को टाइम्स पत्रिका के मुताबिक दुनिया को प्रभावित करने वाले शीर्ष सौ उभरते नेतृत्वकर्ताओं के तौर पर नामित नामित किया गया है, ठीक है ना, नामित किया गया है। बुधवार को जारी 2023 Times hundred next emerging leaders shaping the world सूची में हरमन हरमनप्रीत के अलावा भारत के नदिता वेंकटेशन और बीनू डेनियल को भी शामिल किया गया है। बीनू डेनियल को भी शामिल किया गया है। भा, इसमें भारतीय मूल के नवारुण दास गुप्ता को भी जगह मिली है। हरमनप्रीत टाइम्स हंड्रेड नेक्स्ट में जगह बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर हैं। ये क्या है, पहली भारतीय महिला क्रिकेटर हैं।
तो ये प्रश्न था किससे? हरमनप्रीत टाइम्स हंड्रेड नेक्स्ट में जगह बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं। अगला प्रश्न था सिंह भारतवंशी थर्मन, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न इतना समझिए कि भारतवंशी थर्मन सिंगापुर के नौवें राष्ट्रपति की शपथ लिए हैं। ये क्या किए हैं? नौवें राष्ट्रपति। भारतवंशी थर्मन जो है गुरुवार को सिंगापुर के नौवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ लिए हैं। भारतवंशी मुख्य न्यायाधीश सुंदरेश मेमन ने एक ने एक सौ चौवन साल पहले पुराने महल इस्ताना में आयोजित एक समारोह में राष्ट्रपति थर्मन राष्ट्रपति थर्मन को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई, पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। तो अब फिलहाल ये थर्मन हैं जो भारतीय मूल के हैं और ये क्या है, भारतवंश की, भारतवंशी हैं। ये सिंगापुर के नौवें राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने क्या लिया है, शपथ लिया है। तो आज का अगला प्रश्न है, सूती और खादी कपड़ों का हर्बल कवच बैक्टीरिया को करेगा बेअसर। सूती और खादी कपड़ों का हर्बल जो कवच होगा वो बैक्टीरिया को क्या कर देगा, वो बेअसर कर देगा। तो ये भी प्रश्न है। देखिए ये सभी प्रश्न, ये सभी प्रश्न यदि ये सभी का पीडीएफ आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और साथ ही साथ अगर टेलीग्राम पर आप जाइए, टेलीग्राम के सर्च में जाकर के आप एट द रेट लगाइए और लिखिए exam for you, exam for you, एक में ही सब कुछ लिखेंगे एग्जाम फॉर यू, आपको एक चैनल दिखेगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन था, देखिए ये है कि भारतीय प्रौद्योगिकी के जनक माने जाते थे एम एम विश्वेश्वरैया। एम विश्वेश्वरैया जो है आज ही के दिन कर्नाटक के में एक गांव में इनका जन्म हुआ था। इन्होंने इन करियर की शुरुआत पीडब्ल्यू में सहायक इंजीनियर के रूप में इन्होंने की थी। बाद में भारतीय सिंचाई आयोग से जुड़े और 1903 में स्वचालित जल फ्लड गेट का डिजाइन तैयार किया और जिसे पहली बार पुणे के खड़कवासला में जलाशय में स्थापित किया गया। मैसूर में कृष्ण राजा सागर बांध इन्हीं की देन है। आप जानिए इनको, इनके बारे में भी। और 1955 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। तो दुनिया की पहली ए आई सी ओ मीका है। देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब ए आई पर आधारित है। पोलैंड, पोलैंड के मिकोलो शहर में डिक्टाडोर के मुख्यालय में दुनिया की पहली human robotic A I R artificial intelligence C E O Mika, ठीक है ना, सीईओ मीका और मानवीय सीईओ के फायदे के अनुसार फायदे और नुकसान के बारे में सवालों के सटीक उत्तर दिए। निर्णय लेने की प्रक्रिया है। कॉरपोरेट में एआई की भूमिका और तकनीकी के बारे में भी इस चर्चा की गई। तो ये एक ऐसी रोबोट है जो एआई आधारित बेस है, ठीक है ना। तो आज के लिए बस इतना ही था। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट करिएगा यदि आप सबको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो। और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, आपको टेलीग्राम का जो है लिंक मिल जाएगा, जिससे आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ जाइए, जहां पर आपको सभी पीडीएफ मिल जाया करेंगे। यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम लिंक पर आ जाइएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।